Class seven math chapter one rational number worksheet six का सेकंड क्वेश्चन है। Find the value of x if three by minus five equal to x by fifteen. हमने इसमें x की वैल्यू निकालनी है। ये बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, ज़रा ध्यान से देखना। ये फर्स्ट क्वेश्चन है इसका, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है। हमें क्या गिवन है, three by minus five equal to x by fifteen. बीच में किसका साइन लगा हुआ है, इक्वल का साइन लगा हुआ है। अब देखो ध्यान से कैसे एक्स की वैल्यू हम निकाल लेंगे। देखो ये हमें गिवन था। अब क्या करेंगे, जब भी ऐसे इक्वल का साइन हो और दो रैशनल नंबर हमें दे रखे हों इक्वल, ठीक है, एक ये रैशनल नंबर ये है, एक रैशनल नंबर ये है, यहाँ पे हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। ये इसका ऊपर वाला जो न्यूमरेटर है हमें नहीं पता, वो निकालना है हमने, ठीक है। जब भी दो रैशनल नंबर इक्वल दिए हों तो हम क्या कर देंगे भाई, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। कैसे करेंगे, थ्री की मल्टीप्लाई फिफ्टीन से कर दो, थ्री मल्टीप्लाई फिफ्टीन इक्वल का लगा दो साइन, और फिर x की मल्टीप्लाई कर दो माइनस फाइव से, ठीक है, x की मल्टीप्लाई कर दो माइनस फाइव से। अब देखो क्या बनी बात आगे। अब हमने x की वैल्यू निकालनी है तो x को तो रहने देंगे हम यहीं पे। ये माइनस फाइव इधर क्या कर रहा है, मल्टीप्लाई, जब इक्वल के जब उधर जाएगा तो क्या कर देगा, डिवाइड। ये आपने सिक्स्थ में सीखा होगा, इक्वल के जब कोई चीज़ मल्टीप्लाई कर रही है इधर इस साइड, एक साइड में, तो दूसरी साइड में वो डिवाइड करती है। प्लस कर रही है तो माइनस करती है, माइनस है तो प्लस करती है, जब इक्वल के उधर जाती है, ठीक है। तो ये मल्टीप्लाई कर रहा है माइनस फाइव, जब इक्वल के उधर जाएगा तो क्या करेगा, डिवाइड करेगा, ठीक है। इसने डिवाइड कर दिया, थ्री मल्टीप्लाई फिफ्टीन और बाय क्या था ये माइनस फाइव। अब क्या कर दो, अब कर सकते हो आप इसकी कटिंग, ठीक है। फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, और ये माइनस फाइव है, ठीक है। इस माइनस को हम क्या लिख लेंगे, ऊपर लिख सकते हैं हम, ठीक है। आपको पता होगा स्टैंडर्ड फॉर्म में माइनस को हम ऊपर लिख सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो क्या बच गया हमारे पास, थ्री मल्टीप्लाई माइनस थ्री, और इधर क्या था, एक्स था, थ्री थ्री जा नाइन, और प्लस और माइनस की मल्टीप्लाई क्या होती है, माइनस, यानी कि एक्स क्या आ गया, माइनस नाइन। एक्स की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, माइनस नाइन, तो हम लिख देंगे x equal to minus nine. तो इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट भी ऐसा ही, इसका सेकंड पार्ट भी बिल्कुल ऐसा ही है, nine by fifteen equal to x by minus fifty. अब हमें क्या दिया हुआ है, इक्वल का साइन है बीच में, कर दो cross multiply, nine multiply minus fifty और एक्स मल्टीप्लाई फिफ्टीन, ठीक है। तो अब फिफ्टीन क्या कर रहा है, मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके कर देगा डिवाइड, तो एक्स इक्वल टू ये आ गया हमारे पास, ठीक है।
अब इसकी कर दो आप, अगर आपको कटिंग करनी आती है तो कटिंग हम कर सकते हैं। अगर इसकी फाइव से करें दोनों की तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन और इसको करेंगे फाइव से कटिंग तो हमारे पास आ जाएगा टेन, ठीक है। अब ये नाइन है, ये थ्री है, थ्री थ्री जा नाइन, तो हमारे पास बचा ऊपर थ्री मल्टीप्लाई माइनस टेन, ठीक है। क्या बचा? थ्री मल्टीप्लाई माइनस टेन, और जब थ्री मल्टीप्लाई हमारे पास माइनस टेन बचा है तो क्या आ जाएगा? टेन थ्री जा थर्टी, और ये क्या आ जाएगा? माइनस का आएगा क्योंकि प्लस और माइनस के मल्टीप्लाई माइनस, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास? माइनस थर्टी, तो एक्स आ गया हमारे पास माइनस थर्टी। इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट भी ऐसा ही है, thirty six by x equal to minus four, ठीक है। अगर आप करना चाहो तो इसके नीचे वन हम लगा सकते हैं, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा। अब कर लेंगे हम क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है। थर्टी सिक्स मल्टीप्लाई वन और एक्स मल्टीप्लाई माइनस फोर। अब माइनस फोर इधर क्या कर रहा है? मल्टीप्लाई कर रहा है, जब इक्वल के उधर जाएगा तो डिवाइड कर देगा, तो इसने डिवाइड कर दिया, नीचे आ गया ऐसे। अब फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, अब इस माइनस को हम ऊपर ही लिख लेंगे, ठीक है। अगले स्टेप में तो हमारे पास नाइन की मल्टीप्लाई जब वन से होगी, माइनस नाइन की मल्टीप्लाई वन से होगी तो हमारे पास आएगा माइनस नाइन, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास? माइनस नाइन। ऐसे ही इसका फोर्थ पार्ट है, seven by minus x equal to seven, seven के नीचे वन लगा दो और कर दो अब cross multiply, seven multiply one और सेवन मल्टीप्लाई माइनस एक्स, ठीक है। अब एक्स के साथ माइनस लगा हुआ है तो हम क्या करेंगे भाई, जब इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा माइनस सेवन एक्स, या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, देखो यहाँ इधर तो था seven multiply x, seven multiply one, तो ये वाला माइनस किसके साथ लगा दो, सेवन के साथ लगा दो, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। अब माइनस सेवन है, मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके कर देगा डिवाइड, तो सेवन बाय माइनस सेवन आ गया, सेवन से सेवन, सेवन वन जा सेवन, ठीक है। अब ये माइनस को हम ऊपर लिख देंगे तो हमारे पास आ गया माइनस वन, एक्स की वैल्यू क्या आ गई माइनस वन। तो ये तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसका। अब इसका थर्ड क्वेश्चन देखो। थर्ड क्वेश्चन जैसा फर्स्ट क्वेश्चन हमने किया था बिल्कुल वैसा ही है। कंपेयर द रैशनल नंबर, हमने दो रैशनल नंबर को कंपेयर करना है, हमने देखना है कि क्या वो इक्वल हैं, ग्रेटर हैं या स्मॉलर हैं, छोटा है बड़ा है या इक्वल है, ये हमने बताना है। तो फर्स्ट हमारे पास ये है, बिल्कुल फर्स्ट जैसा हमने क्वेश्चन किया था ना, पहला क्वेश्चन किया था, बिल्कुल वैसे ही हमने इसको कंपेयर करना है। तो हमारे पास ये था, सबसे पहला स्टेप क्या किया था हमने कि स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लिया था। ये तो स्टैंडर्ड फॉर्म में है पहले से, ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, तो इस माइनस को हम ऊपर लिख लेंगे, माइनस को हमने ऊपर लिख लिया, ठीक है।
अब इसकी हम अगर इसके आगे कटिंग करना चाहें वो भी कर सकते हैं, मगर सीधी हम अब क्या कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। तो minus two multiply thirty six, minus two को जब थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई की हमारे पास आया माइनस सेवेंटी टू। अब नाइन की मल्टीप्लाई माइनस एट से करेंगे तो हमारे पास आया माइनस सेवेंटी टू। दोनों केस में minus seventy two minus seventy two आ गया, यानी इसका मतलब क्या है, सेवन माइनस सेवेंटी टू और माइनस सेवेंटी टू इक्वल है, इसलिए ये दोनों भी क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। Minus seventy two equal to minus seventy two, इसलिए माइनस टू बाई नाइन किसके इक्वल है, eight by minus thirty six के इक्वल है। इसमें हमने जब कंपेयर किया तो ये तो दोनों इक्वल आ गए। अब इसका सेकंड पार्ट है, ये भी ऐसे ही है। अब हम क्या करेंगे, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो फाइव मल्टीप्लाई सिक्स क्या आया हमारे पास थर्टी, और नाइन मल्टीप्लाई फोर क्या आया हमारे पास थर्टी सिक्स। अब देखो कौन सा बड़ा है, थर्टी सिक्स बड़ा है या थर्टी, तो हम कहेंगे थर्टी सिक्स बड़ा है, इसका मतलब फोर बाई सिक्स क्या है, बड़ा है, ठीक है। Four by six is greater than five by nine, easy. अब इसका थर्ड पार्ट देखो, थर्ड का minus seven by minus eight और फोर्टीन बाई सेवनटीन। सबसे पहले हम इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लेंगे, दोनों तरफ ऊपर नीचे माइनस है तो हम कैंसिल कर देंगे इसको, सेवन बाई एट और ये है फोर्टीन बाई सेवनटीन। अब क्या कर देंगे हम, इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई ऐसे कर देंगे। सेवन की मल्टीप्लाई जब सेवनटीन से की हमारे पास आया वन नाइनटीन, जब एट की मल्टीप्लाई फोर्टीन से करी हमारे पास आया वन ट्वेल्व। अब हमने देखा कि वन नाइनटीन वन ट्वेल्व से बड़ा है, one nineteen is greater than one twelve, इसका मतलब क्या हुआ कि माइनस सेवन बाई एट, ठीक है, किससे बड़ा है, फोर्टीन बाई सेवनटीन से बड़ा है। तो हम लिख देंगे minus seven by minus eight is greater than fourteen by seventeen. Easy question था। अब इसका फोर्थ पार्ट देखो, माइनस फोर बाई सेवन और फाइव बाई माइनस नाइन, ये तो स्टैंडर्ड फॉर्म में है, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के लिए माइनस को हम ऊपर लिख देंगे। अब करेंगे हम क्रॉस मल्टीप्लाई, माइनस फोर को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थर्टी सिक्स आया। ऐसी सेवन की मल्टीप्लाई जब हम माइनस फाइव से करेंगे माइनस थर्टी फाइव आया, ठीक है। अब देखेंगे हम कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है। Minus thirty five minus thirty six से बड़ा है, तो minus thirty five is greater than minus thirty six, यानी कि five by minus nine is greater than minus four by seven, ठीक है। ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। तो इजी क्वेश्चन है।
अब थर्ड का फिफ्थ पार्ट देखो, माइनस फाइव बाई एट और माइनस थ्री बाई फोर। ये पहले से स्टैंडर्ड फॉर्म में दोनों में माइनस ऊपर है। अब कर दो क्रॉस मल्टीप्लाई, माइनस फाइव की मल्टीप्लाई जब फोर से करेंगे हमारे पास आएगा माइनस ट्वेंटी, और एट की मल्टीप्लाई जब माइनस थ्री से करेंगे हमारे पास आएगा माइनस ट्वेंटी फोर। अब देखो कौन सा बड़ा है, माइनस ट्वेंटी बड़ा है माइनस ट्वेंटी फोर से। इसका मतलब क्या हुआ कि minus five by eight is greater than minus three by four. Easy है। अब सिक्स पार्ट देखो इसका, सिक्स बाई सेवन और minus fifty four by minus sixty three. तो इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के लिए ये माइनस से माइनस हो जाएगा कैंसिल। अब इसकी कर देंगे हम क्रॉस मल्टीप्लाई। सिक्स की मल्टीप्लाई सिक्सटी थ्री से की तो हमारे पास आया थ्री सेवेंटी एट, और सेवन की मल्टीप्लाई जब हमने फिफ्टी फोर से की हमारे पास आया थ्री सेवेंटी एट। दोनों में क्या आ गया भाई, इक्वल हो गए तो three seventy eight three seventy eight. इसका मतलब ये इक्वल हो गए तो इसका मतलब सिक्स बाई सेवन इक्वल किसके है, minus fifty four by minus sixty three. तो ये तो बिल्कुल ही ईजी क्वेश्चन था।